हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं मैंगो आइसक्रीम की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। इसे मैं नॉन डेयरी whipping cream के साथ व्हिप करके बताऊंगी, बहुत अच्छी बनती है। नॉन डेयरी whipping cream मैं आधी कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा ले ली हूँ, बिल्कुल चिल्ड है ये। और ये क्या इसमें मिठास काफ़ी होती है, इसलिए मैं चीनी तीन से चार चम्मच ही लूँगी। और गुजरात में यहाँ केसर का आम मिलता है, इसको तीन आम को मैं छील के छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर ली हूँ। और whipping cream को व्हिप करने के लिए इलेक्ट्रिक बीटर ले रही हूँ। और मिक्सी के पॉट में तीन से चार चम्मच चीनी डाल दी। और ये जो बड़े से बॉल में मैं आम को कट करके रखी हुई हूँ, इसको डाल दूँगी। मैं यहाँ केसर का आम ले रही हूँ, गुजरात में यही मिलती है बहुत अच्छे से। और इसको क्या है, ढक्कन लगा कर इसका जो स्पीड है ना हाई पे रखिएगा। अब मात्र तीस सेकेंड में ही ये बहुत बारीक प्यूरे हो जाती है। देखिएगा बिल्कुल बारीक पिस जाएगी, तीस सेकेंड में बहुत ज़्यादा, उसे भी कम टाइम में पिस जाती है। इस तरह से देखिए बहुत अच्छे से पिस गई है। और नॉन डेयरी whipping cream को जो बड़े से शीशे के बॉल में रखी थी, बिल्कुल चिल्ड है। इसका क्या स्पीड को ना आप शुरू में पहले लो रखिएगा, फिर धीरे धीरे इसका स्पीड को बढ़ा दीजिएगा, तो बहुत अच्छे से व्हिप हो जाएगी ये। केक के लिए जो हमें आइसिंग के लिए जैसा लगता है वैसा whipping cream चाहिए, इस तरह का हमें चाहिए। और आम का जो प्यूरे है इसमें डाल दूंगी, जो व्हिप करके रखी हुई हूँ whipping cream को। और ये जो आम का प्यूरे और whipping cream दोनों को मैं मिला दूंगी और हाई स्पीड में रखूंगी। दोनों बहुत अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। जितनी अच्छी ये मिक्स होगी उतना अच्छा रहेगा, नहीं तो क्या है आइस क्रिस्टल बनता है ना, वो मज़ा नहीं आता है। और इस तरह से मिक्स अच्छे से हो जाएगी तो मार्केट जैसा आपको ये आइसक्रीम मिलेगी। और उसको क्या है, इलेक्ट्रिक बीटर को धीरे धीरे ऊपर करके उठाइएगा तो इस तरह से सब आ जाएगा सामान इसमें। और इसे सेट करने के लिए मैं एलुमिनियम का जो केक का जो टीन आता है उसमें डाल रही हूँ। एलुमिनियम का ट्रे जो होता है ना वो बहुत अच्छा होता है आइसक्रीम जमाने के लिए, बहुत जल्दी इसमें काम होता है और शीशे से भी ज़्यादा अच्छा वर्क करती है। और देखिए कितना अच्छा से इसको मैं बराबर कर ली हूँ। अब फॉइल पेपर जो आता है उसको मैं डबल कर दी हूँ इस तरह से, और इस ट्रे के ऊपर रख दूँगी इस तरह से, और चारों साइड से अच्छे से दबा दूंगी, कहीं से भी खुला हुआ नहीं होना चाहिए इस तरह से। इसे दबाने के बाद फ्रीज़र में दस से बारह घंटा के लिए फ्रीज़र में रखिएगा, बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। दस से बारह घंटे हो गए हैं, इसको मैं निकाल के दिखा रही हूँ कितनी अच्छी ये सेट हुई। इसका फॉइल पेपर को पूरा हटा दीजिए इस तरह से। और देखिए मैं इसको ना स्पून की सहायता से देखिए इस तरह से करके दिखा रही हूँ, बहुत अच्छी सेट हो गई है।
और जो हर्षिस सिरप आती है ना, वो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की, इसको क्या है ना, इसमें लाइनिंग इस तरह से कर दूँगी चौड़ाई में इस तरह से, और टूथपिक की सहायता से लंबा लाइन करूँगी, फिर उल्टे साइड से लंबा लाइन करूँगी। इस तरह से इसको कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। और जो कड़छी आती है ना हमारे घर में, उससे मैं इसको इस तरह से निकाल रही हूँ और शीशे के बॉल में इस तरह से इसको डाल दूँगी इस तरह से। और जो केक डेकोरेशन के लिए सामान आता है उसको डाल दी। और देखिए, हम अगर आपको मेरे मैंगो की आइसक्रीम अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वीडियो देखने के लिए thank you.